जी मित्रों नमस्कार, Lakshya GS Cracker में सारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि इस समय पर ro aro और पीसीएस के एग्जाम को लेकर के बड़ी अफवाहें चल रही हैं और ये अफवाहें ऐसी हैं कि सिर्फ अफवाहें, कहीं पर भी आपको लिखित में कमीशन नहीं दे रहा है, न तो शासन की तरफ से कोई आदेश जारी हो रहा है और नज़दीक परीक्षाएँ आ चुकी हैं। आपको एक नोटिफिकेशन जारी होता है और इसमें कहा जाता है संभावित डेट दिसंबर के फर्स्ट वीक है। अभी तक कमीशन की तरफ से लिखित में आपको नोटिस नहीं दिया गया है। सात और आठ तारीख, आठ दिसंबर जो आपके सामने है प्रस्तावित डेट है, वो भी एक वायरल खबर के माध्यम से आपको जानकारी हुई है। और सबसे बड़ी बात ये कि अभी छह लाख लगभग पेपर दे रहे हैं पीसीएस में और लगभग दस लाख के लगभग आरओ में पेपर दे रहे हैं सारे अभ्यर्थी। और ये इतने अभ्यर्थियों के जिंदगी के साथ से वो परेशान हैं, इसको किसी को कोई चिंता नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो 22 दिसंबर समीक्षा अधिकारी की डेट डिसाइड है, वो डिसाइड डेट पर एग्जाम होगा या नहीं होगा, उन सारे मुद्दों पर हम आज चर्चा करने वाले हैं और आप डिसाइड करिएगा कि ये हम अपनी तैयारी को किस तरीके से लेकर के चलेंगे, ठीक ना। ये जो परीक्षा है, आपको पता है कि अभी एक खबर आई हुई है कि दिसंबर में टली तो कुंभ के बाद ro aro परीक्षा होगी। ये जो है प्रयागराज से ये न्यूज निकल करके आई है। तो आपको पता है कि अगर 22 दिसंबर को नहीं हो रही है या सात और आठ में से एक डेट में पीसीएस की परीक्षा नहीं हो रहा, अगर दो डेट में होगी तो विरोध होगा, सारे साथी और मिलकर के इसको जो आंदोलन चल रहा है उसको और बड़ा करेंगे। तो फिलहाल दो डेट में तो एग्जाम नहीं होने वाला है और अभी तक जितनी भी प्रक्रियाएं हो चुकी हैं वो सारी दो डेट को लेकर के हैं। जैसा कि आपको पता है कि तेरह जनवरी से जो है ये महाकुंभ भी स्टार्ट हो रहा है और ये चलेगा फरवरी लास्ट तक, मतलब छब्बीस फरवरी तक चलेगा। तो अगर दिसंबर में नहीं हुआ तो ये तो तय है कि ये जनवरी और फरवरी में भी नहीं होगा और मार्च में बोर्ड एग्जाम आ जाएँगे, आपको पता ही है, है ना। मार्च में बोर्ड एग्जाम है और लास्ट सत्रह मार्च तक बोर्ड एग्जाम चलने वाले हैं, है ना। मतलब सीबीएसई के एग्जाम तो सत्रह मार्च तक अभी संभावित डेट है और आगे पीछे भी हो सकते हैं, यूपी बोर्ड के एग्जाम हो सकते हैं, तो मार्च में भी ये मार्च भी आपका निकल जाएगा, तो लगभग तीन महीने का गैप फिर आपको हो जाएगा। तो अभी फिलहाल जो बाईस दिसंबर आपकी डेट है उस पर ही विचार करते हैं कि क्या स्थिति बन रही है कि बाईस दिसंबर को आपका एग्जाम हो पाएगा कि नहीं। वैसे एक चीज बता दें, अगर नियमों में बिना चेंज किए हुए, नियमों में बिना बदलाव किए हुए अगर कोई भी कमीशन इसमें निर्णय लेता है, कोई भी परीक्षा के पैटर्न पे चेंज करता है या परीक्षा कई डेटों में कराता है या कुछ भी, तो इस तरीके के ढेर सारे कमीशन के <clears throat> मुद्दे कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट से फिर वही स्थिति होती है, जवाब तलब होता है और बहुत लंबा एक गैप और बहुत डिले होता है। एक लोअर पीसीएस की ये वैकेंसी आई थी और जिसमें कहा गया था कि ये जो जो है परीक्षा है बिना टेट की हो, बिना पेट की होगी। और पेट के बाद जब 2020 में पेट लागू हुआ तो पेट को भी इसी में समाहित कर दिया गया है, कोर्ट गया, कोर्ट ने स्टे दे दिया। तो इस तरह के एक नहीं सैकड़ों वैकेंसी आपके पास में है जिनका जो है लगातार आप देख सकते हैं कि कोर्ट में विचाराधीन हो सकता है मुकदमा। और हमारी जो परीक्षा है समीक्षा अधिकारी और पीसीएस की, उसमें भी कोर्ट का कोई भी जो है ऐसा क्लॉज ना लगे जिसके कारण की कोर्ट में भी डिले हो, तो उसके लिए पहले से ही कमीशन जो है नियमावली में चेंज करे और नियमावली में चेंज करके ही उसमें कोई भी बदलाव करे। अन्यथा जिस तरीके से नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसी तरीके से एक दिवसीय परीक्षा एक दिन में कराए और No Normalisation की व्यवस्था खत्म करे। ये मांग है और हमारी भी मांग है। और इस तरीके का एक फ्रेश जो है अगर नहीं जारी कर सकती है जो है नोटिफिकेशन, तो फिर इसी डेट को, ये जो डेट है यहाँ पर समीक्षा अधिकारी की 22 दिसंबर, एक 22 दिसंबर को एग्जाम कराए। 22 दिसंबर के अलावा जो पेपर प्रवर जो है सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 27 अक्टूबर लगी थी, इसको लेकर के ढेर सारे आपके पास वायरल लेटर आपको मिले हैं। आपको पता है 13 सितंबर को जारी किया गया था कि अब 27 तारीख में, 27 अक्टूबर में पूरे केंद्र सहमत नहीं है, इसलिए हम इसको 26 अक्टूबर को भी कराने का सहमति चाहते हैं। तो जो कॉलेज 27 जो है अक्टूबर के लिए सहमत हुए थे, उन्हीं को कहा गया है कि उन्हीं विद्यालयों की सहमति दिनांक 26 दस 2024 को भी अनिवार्य रूप से दिनांक 18 नौ 2024 तक उपलब्ध कराने का कष्ट करें। एक नोटिस ये आया था, उसके बाद फिर एक नोटिस 10 अक्टूबर को वायरल होता है। इसमें भी कहा गया है कि अब ये जो परीक्षा है ये 26 और 27 अक्टूबर को ना करा करके ये 7 दिसंबर और 8 दिसंबर 2024 को कराई जाएगी। ये भी गोपनीय लेटर था, ये भी वायरल हो जाता है। और साथ में उसके बाद 16 अक्टूबर को एक नोटिस जारी किया जाता है, प्रेस विज्ञप्ति जारी की जाती है हम सब आपके लिए। इसमें कहा गया है कि अब उक्त परीक्षा आगामी दिसंबर माह के मध्य तक आयोजित किया जाना संभावित है। शासनादेश 16/6/2024 के अनुपालन में जनपदों से मानक के अनुरूप परीक्षा केंद्र प्राप्त होने पर परीक्षा के आयोजन की तिथि व कार्यक्रम के संबंध में अभ्यर्थियों को शीघ्र ही विज्ञप्ति के माध्यम से अलग से अवगत करा दिया जाएगा। मतलब कि ये जो 7 और 8 तारीख को परीक्षा आपको सुनने में आ रही है, इसका भी लिखित में नोटिस कोई जारी नहीं हुआ है। और इसमें स्पष्ट कहा गया है 16 अक्टूबर के लेटर में जब ये डेट पोस्टपोन हुई है और ये कहा गया है कि ये डेट बढ़ा करके आ, मतलब ये कैलेंडर के दिनांक इतने के उसमें 27 अक्टूबर 2024 को आयोजित होने वाली सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ परीक्षा 2024 स्थगित की जाती है। स्थगित तो कर दिया है, लेकिन अगली डेट अभी ऑफिशियल घोषित नहीं हुई है। तो ये एक बहुत बड़ी विडंबना है कि कमीशन मतलब इतने ढीले ढाले तरीके से काम कर रहा है कि सारे अभ्यर्थी, Uttar Pradesh के सारे अभ्यर्थी जो पीसीएस और समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं, वो पूरी तरह से डिलेमा की स्थिति में। सारे बच्चे लगातार फोन कर रहे हैं, लगातार मैसेज कर रहे हैं। तो भाई देखिए, सीधी सी बात है कि अभी तक कमीशन की तरफ से कोई भी 7 और 8 की डेट भी डिसाइड नहीं हुई है। अब अभी डिसाइड नहीं हुई है तो कब डिसाइड होगी? 4 तारीख से ऑफिस खुल रहे हैं, 4 नवंबर से, और 4 नवंबर के बाद में 7 और 8 के लिए आपके पास बचा कितना, एक महीने समय है। एक महीने के समय में, और ध्यान रखिएगा, इसके पहले इस नोटिस में कहा गया है कि आप 7 और 8 दिसंबर को परीक्षा कराए जाने से संबंधित जो कॉलेज हैं वो सहमति प्रदान करें। अब यहां पर अभी 2 डेट की सहमति चल रही है।
और हमारा आंदोलन क्या चल रहा है, एक डेट में पेपर हो और नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए। अब स्थितियां बड़ी विषम है, बड़ी गंभीर हैं, जबकि कमीशन बहुत ढीला ढाला काम करके इन परीक्षाओं को डिले ही कराना चाहता है। और आपकी तरफ से भी, मतलब सारे साथियों की तरफ से भी ये कहा गया है कि नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, नॉर्मलाइजेशन नहीं होना चाहिए। और अगर अगर डेट बढ़ाने की जो है जरूरत पड़े तो डेट आप इसको बढ़ा दीजिए, ठीक है ना। तो यहां पर आपको समझने की बात यह है कि अगर स्थितियां ऐसी ही रहीं तो क्या ये 22 दिसंबर भी समीक्षा अधिकारी हो पाएगा? अगर 7 और 8 पे ये जो डेट दी हुई है, मतलब जो ये वायरल डेट है 7 और 8 की, अगर 7 और 8 दिसंबर को अगर पीसीएस का पेपर नहीं हो पाएगा तो जाहिर सी बात है फिर ro aro दो सप्ताह के अंदर कैसे डिसाइड हो जाएगा, कैसे हो पाएगा? और अगर दिसंबर में नहीं हुआ तो आपको पता है कि आगे की परिस्थितियां क्या हैं। इससे भी बड़ा आयोजन कुंभ का है, इससे भी बड़ा आयोजन बोर्ड परीक्षाओं का भी है। अब उनको लेकर के कितना सरकार रास्ता निकाल पाती है इन पे, ये समय बताएगा आपको। लेकिन अभी फिलहाल लिखित में कोई भी ना तो पीसीएस का नोटिफिकेशन आया हुआ है कि 7 और 8 दिसंबर में कोई भी एक डेट, या 22 दिसंबर को जो पहले से नोटिफिकेशन जारी है वही है, अभी चेंज या 23 और 22 की कोई भी अभी आधिकारिक जानकारी आपके पास में नहीं है। तो मैं अब सारे साथियों से यही एक बात बोलना चाहूंगा कि अगर आप तैयारी कर रहे हो तो रेगुलर आप करते रहो। इन केस अगर ये बढ़ जाता है तो प्री कम मेंस लेके चलिए, और अगर अभी एक हफ्ते के अंदर कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है तो फिर आप मान के चलिए कि 22 दिसंबर को संभवतः हो भी सकता है। कमीशन भी इस समय पर लगा हुआ है इन सारी समस्याओं को दूर करने के लिए, लेकिन वही है कि कितना उस पर कारगर कदम उठा पाएगा या कितना आपको सहमत कर पाएगा, ये भविष्य बताएगा। ठीक है, वेट करिए और तैयारी अपनी जारी रखिए, देखते हैं आगे होता है क्या, और अगर कोई अपडेट रहा तो हम आपको जरूर बताएंगे। नमस्कार।